सब्सक्राब कीजीए संस्किर्दरसन चैनल को और नोटिफिकेशन घंटी को दवाएं ज से संस्किर्दरसन चैनल में आप सभी का स्वागत है संधी प्रिकंड चला है और संधी प्रिकंड में हमने विसर्ग संधी को समझने का प्रयास किया है और मैंने उसको शौडविधी बताने का एक करम से बताने का प्रयास किया सबसे हटके बताने का प्रयास किया है तो उसके मैने दो वीडियों में बताने का प्रयास कि आज हम तीसरा ले लिते हैं इसमें दो सूत्र समझाने का प्रयास करूँगा आपको, ठीक है, तो यहामाने लिख देता हूँ विसर्ग संधी बिसर्ग संधी अब बिसर्ग संधी में हमने बिसर्ग का बारे में जान लिया और बिसर्ग से हटके भी दो सूत्रों के बारे में हमने जाना था हम एक सूत्र लेलेते हैं फिर डीटेल में जानने का प्रयास करेंगे पैस उत्र लेते हैं भो भगो अगो आ पूर्वस्य यह न यो अशी यो अशी भो भगो अगो आ पूर्वस्य यो अशी इस सुत्र को थोड़ा सा जानने है ठीक है यह सब भो भगो अगो आ या ठीक है और अश इतनी चीजे हैं इसमें यह तो आपको साफ पता चली रहा हुआ इसमें आप देखिए हमने अब तक पड़ा था जो साका सासर जूसो रू याद रखना इसी के बारे में समझा रहा हूँ मैं आपको साजूशो रू इसको मत भूलना क्योंकि यह इसकी जड़ है यहां से शुरू हुई है बाते हैं यदी साका जैसे इसमें हैं इसको मैं बता दूँँ आपको है न भोस है तो इसका बताऊंगा कैसे हो जाता है यह आप जानते ही है सासर जूसो रू बनेगा और रू का उपदेशे अजुरनास का इतसे इतसंग्या हो जाएगी तो बन जाएगा भोर ठीक है ऐसे ही यह भगोस है यह अगोस है यह आ है यह आ किसी भी उसमें आ जाए बताऊंगा इसके बारे में शब्द में तो या हो जाता है या हो जाता है यदि अश प्रत्याहर परे हो तो अश का मतलव आईउन से शुरू होता है और जब गड़ दस तक वो खतम हो जाता है तो वहां से ले करके जितने भी वान है आश से शुरू हो करके वो सब अश्क के अंतर गताता है ठीक है अब देखिए साब बताता चलू इसको तो इसको हो जाएगा भगोर है ना इसको हो जाएगा अगोर और इसका मैं उधान आपको थोड़ा बाद में समझाऊंगा इसका नहीं ये बाला बता दी हमें आपको ये जो आ है इसके बारे मैं अभी इनके बाद समझाऊंगा तो बात यहां थी कि इस तरह से ये प्रियोग होते हैं यदि इनके बाद में भो भगो अगो यानि इनके बाद में यदि अश्प्रत्याहार में से कोई वी वर्ण हो तो अब तक हमने पढ़ा था इसका उ हो जाता है है ना पिछली वीडियो में या विसर्ग हो जाता है या साव हो जाता है बहुत सारी चीज़े पढ़ी थी लेकिन यहां इस सूत्र के जरिये भो भगो अगो आपूर्वस्ययू अशी याद रखना इसको बहुत टिपिकल सा लगत इतनी सी वात है अब देखें मैं इसके उधान पूरे बताता चलू इसको देवाह नमस्ते याही ठीक आब क्या बन जाएगा इसके स्थान पर मैं यहीं इसके इसको मैं ऐससे कर लेता हुआ इसमयाई इसका नमबर है पहला पहला नमबर लेता हूँ है ना यहां पहला यह है दूसरा और यह तीसरा यहां से इसलिए मैंने किया है कि आपको साफ होती है यह जो रहा हुआ है सुत्र से हुआ है साथा ठीक है ये जब ही होगा ये याद रखना अब यहां जो condition लाग हो रही है इसके बाद ये सुत्र प्रियोग होगा इससे पहले जो भी सुत्र वो ये है ठीक है चले तो यहां बन जा गई है भूरधन देवा आप देखिए यहां मैंने इसको उतार लिया यहां पर अब ये सुत्र कहता है कि इसके बाद में क्योंकि जो दा है जब गड़ इसमें आ रहा है अर्थात अश्प्रित्याहर के अंतरगति आ रहा है तो रा के इस्थान पर या हो जाएगा तो बन जाएगा ये भूय देवा ठीक है यह हलंत है ध्यान रखने जल्दी में मैं थोड़ा बड़ा बड़ा इसको भूय धन देवा ये बन गया अब बन गया तो ये सुत्र हो गया कम्प्लीट लेकिन इसके बाद में एक सुत्र और दे दिया गया है उसको और बताता चलूं क्योंकि ये बहुत ही मुख्य है दूसरा वाला हली सर्वेशाम इसी के लिए है ये ठीक है हली सर्वेशाम ये कहता है यदि हल परे हो तो हल परे हो तो निश्चित रूप से नित्त रूप से याका लोप हो जाता है और हल में आप जानते हैं सभी वियन्यना जाते हैं तो ये भी हल के अंतरगती है तो इसका क्या हो जाएगा इस सूत्र के जरी है याद रखना हली सर्वेशाम हली सर्वेशाम सूत्र के जरी यहां का लूप हो जाएगा तो बन जाएगा भोधन देवा ठीक तो इसको हम पूर्ण रुप से इसको लिख लेंगे बन जाएगा यह भो देवा उम्मीद कर रहा बहुत अच्छी समझ्याभव का एक और ईसको पूरा बताता चलूंए वहिए कि हमारे पास सुत्र है इसमें वह है यह जब इसको बनाए है अना जाता है तो सा को अब वह कैसे बनाया जाए वह फ़िर बहुत बड़़ा हे हो जाता है मैं उस पर नहीं आना चाहता सा मिलेगा फिस यहां से सूत्र सुरू होगा यह सरसर जुशो रूं से इसका रूं होगा सा का फिर उपदेशे अजननास का इतसे इसको इतसंग्या होगी बच्चे का हमारे पर रा तो बन गया भोर उसके बाद यदि कोई शब्द है जिसमें अश प्रत्याहार है प्रत्याहा में दा रहा है तो रा के स्थान पर इस सूत्र के अनुसार यह हो जाएगा भोय धन देवा एस बन गया प्रियोग तो ऐसी कर लेना चाहिए था लेकिन इसी के साथ में पार्णी जी ने हमें दूसरा सूत्र दे दिया कि ठीक है यह आया बन गया तो हल इसरविशाम यानि हल अगर प्राप्त हो या के बाद में तो उसका नित ही लोप हो जाता है हल के बोला है जब स्वरों की बारी आएगी तो उसमें नित नहीं होगा वह विकल्प से उसका लोप होगा तो वह धन देवा यहां पर जो यार का लोप हुआ है वह इस सुत्र से हुआ ठीक और यह हमार रूप सिद्ध हो गया, जब रूप सिद्ध करना सिखाऊंगा मैं भविस्में, कोशिश कर रहा हूँ मैं एक एक करके, जब शब्द रूप बनाएंगे, या क्रिया रूप का प्रियोग करेंगे, तो इनके फिर डीटेल में, क्योंकि इस संद्धिया वहां बहुत काम करेंग दूसरा देख लो, क्या है दूसरा, भगोर नमस्ते, ठीक है, भगोर धन नमस्ते, अब ये हलंत है, इसका क्या आजाएगा, रा हो जाएगा, रा का क्या हो जाएगा, या हो जाएगा, और ये नमस्ते, क्यों हो जाएगा, क्योंकि ना जो है, अश्क अंतर गता रहा है, और ये बिंजन भी है तो हाली शर्वी शामसिया का लोप भी हो जाएगा तो भगो धन नमस्ते और बन गया ये भगो नमस्ते ठीक है सही से समझ मा रहा होगा चलिए अब मैं आपको तीसरा ये बता दूँ अब मेरे बताने का कोई ओचित नहीं है क्योंकि ये आपको इतनी बात मैं समझ में आ गया होगा फिर भी मैं ये बताए देता हूँ अगोर धन याही बन जाएगा ये रा के स्ससे हो जाएगा रा का या बन जाएगा इस वाली सुत्र से भो भगो अगो आपूर्व से युवाशी से क्योंकि या हमारे पास अश्प्रत्यार का नतर गताने बाला है और ये चूंकि बिढ़न के नतर गता आता है तो हलिसर शाम से या थालोप भी हो जाएगा तो बनेगा यह अगो धन याही यह अगो याही ठीक है तो यह बातें आपको साफ समझनानी होंगी तो मैं अब इन सब को मिटा करके यह वाला लेता हूँ ठीक यह चूट गया था हमसे मैं ने बताया था इसको बादम बताऊंगा पहले एक साफ कर दो है ना चलिए इसको हटा देता हूं मैं हां से तो इसमें रहेगा तो आपके दमाग में कहीं ना कहीं दिक्कत हो जाएगी अब देखिए देवास धन इही मैं इसलिए हां साल लेकराओं को कि पिछली वीडियो में हाला कि बता दिया था मैं लिखूंगा नहीं लेकिन समझते चलो इससे इस सूत्र से देवार हो जाएगा इसका और इही हमारे पास है है अब इससे दो चीजें समझ माजाएंगे एक तो यह समझ माजाएगा दूसरा हाली सरविसाम वाला भी इसमें साफ हो जाएगा अब हमारे पास ये जो आ है आ जो पूर्म में है देखिए यहां पर दीर्ग के आ के रुप में अंतरग आ रहा है जब हम अच्छों का अध्यन करते हैं तो भावी दीर्ग आ के बारे में कोई वात्चर्चा नहीं कीगी है आ यू रिलक सीधा कर दिया गया आ यू हिरस्व को लिए गया है और उनको हम दीर्ग के रुप में ले हि- लेते हैं तो यहां दीर्ग में आ गया अगर हिरस्व होता ये तो अतोरोर परताद परतेक अंतरगत रहा के और बास्पाने वह नहीं है तो यह और लाई पास कोई भी अश भी नहीं है यह जो वाला अश है हमारे पास हल नहीं है हल शर विश्राम के अंतर करता आने वाला हल नहीं है स्वर है तो अब इसमें देखी तो हम क्या करेंगे इसको देवार का या होगा धन ई होगा है ना इसमें लो एक सुत्र और आता है लो पह शाकालस्य शा याकन हुए हैं तो उनके मत में इसको विकल्ब से लोब होता है तो विकल्ब नहीं होगा तो इसको दो रूप बनेंगे क्या बनेगा देवा ही प्रतम रूप विकल्प बाला और इसके अनुसार इसके अनुसार तो कुछ होगा यह नहीं क्योंकि यह मतलब यह नहीं बनता और देवा इ ठीक है इस तरह से ये प्रियोग कर लिया जागा उमीद है ये आपको बड़े अच्छे समझ मा आगया होगा मैं इसी में एक सुत्र और समझाने का प्रयास करूँगा आपको इसको मिटा करके दूसरा सुत्र लेते हैं उसमें हम चलते हैं रोरी सुत्र का रहा है रोरी ठीक है रोरी जो सुत्र है ये जो सुत्र कहता है वो क्या कहता है कि यदि रा के बाद रा ही आए रा के बाद यदि रा आए तो रा का लोप हो जाता है एक रा का लोप हो जाता है जो रूबाला रा है उसका लोप हो जाता है मैं एक उधान लूँ फिर आपको बात साफ करता चलू जैसे पुनर धन रमते ठीक है अब यह पुनर रमते और हमने जो सूत्र पड़े थे उससे क्या हो जाता था किसी का बन जाता था बहुत सारी बात बन जाती थी और यहां भी बना है इसका लेकिन यहां क्योंकि रोरी से रा आ रहा है रा के बाद मैं रा रहा है तो इसलिए इस रा का लोप हो जाएगा बच्चे गा पुन्रधन रमते ठीक है अब यह बन गया इतना पुन्रधन रमते लेकिन इसमें एक सूत्र और प्रियूख किया गया है ड्र लोपे ड्र लोपे पूरवस्य दीरगो अनहा ठीक है यह वाला सूत्र प्रियूख किया गया है इसका मतलब है धा और रा के लोप होने पर ठीक है यह दो बन है इनके लोप होने पर पूरवस्य पहले का दीरगो हो जाता है किसका अन का अन प्रत्यार में आने वाले वर्णों का केवल याद रखना किसका दीरगो होता है अन प्रत्यार में आई उन ठीक है इनका दीर्ग हो जाता है ठीक तो पहला सुत्र कहता है कि रा के बाद में यदि रा आए तो उसका लोप हो जाता है दूसरा कहता है जो लोप होता है उसके पहले वाले वन्ड का क्या हो जाता है यदि उसमें आ, इ, उ मैंसे कोई ही अक्षरत उसको दीर्ग हो जाता है दुबारा से लुगा मैं इसको पुनरधन रमते है ना? अब बन जागाई है पुनधन रमते अब हमारे लिए कह दिया उसने कि इसको दीर हो जाएगा अभी तक स्थिती क्या थी? कि अब साथ्या लोप वाल इस्थिती थी तो यहां से हमें क्या बन जाएगा यह पुना धन रमते ठीक है बन जाएगा यह पुना रमते भूत आता है इस तरह के जो आते हैं वो बहुत प्रसंद पूछी ले जाते हैं परिख्षाम में और इसमें बहुत जादा गलत होते हैं इसमें मैं और दो चार्श आपको उधान देने का प्रियास करूँगा जहां गलती हैं कि संभावना ज्यादा होती है वो यह बताने का मैं प्रियास करूँगा आपको ठीक है चलिए एक और देख लेते हैं मुद्धार्श क्या हरे अब आप समझे लेना कि रा का इसे बन गया हर इसके बाद में ठागना है ठीक है र रा के बाद में रा रा इसलिए इस रा का लूप हो जाएगा और ये धन रम्य होगा अब हमारे पास यहां अण के अंतरकत आने बाला है तो ड्रलो पीपूर्वस्यदीरको अण से क्या होजाएगा इसका दीरको हो जाएगा तो हरी धन रम्य बन जा गई हरी रम्य ठीक है कि इसको प्रियों के लिया जागा इसमें बिसर्ग लगा ले ना आप ठीक है मैं कभी-कभी भूल जाता हूं इन कुछ थोड़ी बहुत गलतियां हो ही आते हैं बोलती समय तो हरी रम्य हां इस तरह से ये प्रियोग कर लेते हैं दो उधारण आपको और दिन का प्रयास करूंगा जो ज्यादा तर परिक्षाओं में आते हैं पहला देख लेजिए आप कि अंतर धन राष्ट्रिय यह यह मानिये कि इतना आता है यह वहुत जादा यह प्रियोग किया जाता है यह जब हम टीटी का परिक्षा ने देए थी हमने तभी यह आया था और लगवग नभे प्रित्सत्र लोग ने इसको गलत किया था क्योंकि हम लोगों को जो अंतर राज रा उपर मिलता है हमको लेकिन रा के बाद में हमको रा प्राप्त हो रहा है इसलिए इस सूत्र से पहले वाले रा का लोप हो जाएगा बन जा गई अंत धन धन राष्ट्रिय अब जाब यह बन गया तो हमें इस सूत्र में अन्हें है औहरे तर्लो पे पूर्वस्ते दिर्वोग औरसे इसको ती दीर्वग हो जाएगा बन जाहेगा अंता धन राष्ट्रिया है ना तो यह बन जाएगा अन्ता राष्ट्रिया इस तरह से यह प्रियूख कर ले जाए तो यहां उपर रा ना उड़ करके अन्ता यानि की बड़ा बन जाएगा अगर इसको किसी को बताते हैं जिसको सही से समझाने यह सूत्र को तो कहते हैं गलत है नहीं यही शुद्ध है और यह मैंने भहुत परिक्षाम देखा भहुत आता है इनमें इस वाले से एक ना एक प्रशन अवश्य रहता है यह मान के चलिए आप ठीक है एक उधाण और बतारने का प्रियास करता हूं मैं जो बिवादास्पद है मनसधन रत थोड़ा ध्यान देंगे तो बात साफ हो जाएंगे क्यों कि जो मैं बताने जा रहा हूं इसमें क्या बनेगा पैसले इसको मैं बना लोगा ना मनरधन रत यह बना अब रा के बाद में रा आ रहा है तो रा का लोप हो जाना चाहिए था प्रियो कैसे किया जाता है मनो रत इस तरह से यह प्रियो किया जाता है तो ओ कैसे हो गया मना रत होना चाहिए था इसका तो मना रत होना चाहिए था लेकि नहीं हुआ तो इसके लिए एक सूत्र है वी प्रतिशेदे परमकार्यम मतलब जो प्रतिशेद है अर्था जिसमें तुलनात्मक चीजें हों, दो सूत्र हों, दोनों एक ही कार कर रहे हों, तो जो बादवाला है, वो उसमें शक्तिशाली हो जाता है, जैसे हशीचा, हश प्रत्यार था, उसमें भी रा का प्रियोग किया जा रहा है, और रोरी में भी रा है, उसमें भी रा आता है, ठीक है, इस इसमें रोरी वाले में भी रा के बारे में बताया गया है तो दोनों यहां पर हिसाब लगाया जाए तो इस सुत्र में जो कार कर रहे हैं दोनों लगवक बराबर का कर रहे हैं वहां रा को बनाने का काम कर रहा है यह यह रोरी जो है वो रा को लुप्त करने का कार कर रहा है द लेकिन यहाँ पर एक चीज और है, जब हम इसको प्रियोग कर लेंगे, तो यह मना अरत हो जाता, लेकिन मनुरत फिर भी नहीं बनता, इसके लिए एक सूत्र और प्रियोग किया गया है, अश्टध्याई जो आठ भागों में विवक्त है, आठ भागों में भी प्रतेक में च चार-चार भाग विवक्त एं, चार-चार भागों, जिसनको पाद बोला जाता है, आठ अध्याई और चार पाद, तो साथ अध्याय और आठ अध्याय का प्रिथम पाद थोड़ा ध्याँ रखना साथ अध्याय है लिख दूँगे फिर समस्या हो जागी नहीं था साथ अध्याय प्लस आठ मे का प्रिथम पाद ठीक है ये दोनो यहां तक और बचे कितने हमारे आठ आठ में अध्याय के तीन पाद ठीक ये तीन पाद बचे जब भी इन में से कोई सूत्र हो और इन में से भी कोई सूत्र हो दोनों में तुलात मखो दोनों ही लागू हो रहे हो तो जैसे लागू इसमें यहां रोरी हो रहा है पूर्व हो जाता है पूर्व के जो हैं सूत्र ये वाले इसके प्रति ये वाले इसके प्रति असिद्ध हैं अर्थात इनकी कोई भी मानिता नहीं है इनकी कोई भी value नहीं एक तरह से यह मानी यदि ये सूत्र इस अध्यायत के पाद तक थोड़ा सब टिपिकल हो जाता है मामला इसको समझाना इस आठ अध्याय के प्रतम पाद तक साथ अध्याय तक पूरे आठ अध्याय के प्रतम पाद तक जो सूत्र पड़े गए हैं वो यदि लागू हो रहे हैं साथ में ये भी लागू हो रहा हो तो इनकी कोई भी बैलियू नहीं रह जाती ये अपने आपको शक्ति हीन महसूस करने लगते हैं और ये वाले इसमें प्रियोप कर लिए जाते हैं जैसे इसमें दोने सुत्र हैं हशिचा भी है और रोरी भी है हशिचा जो है वो छट में अध्यायका है और रोरी जो है आट में अध्यायका है तो इसलिए हशिचा सपाद ये इसमें है हशिचा वाला और रोरी जो है वो इसके अंतरगत आता है इसलिए इसकी कोई भी यहाँ वैल्यू नहीं रहती शक्ति हीन हो जाता है इसलिए रोरी यहाँ पर शक्ति हीन हो जाता है और हशिचा इसमें प्रियोग कर लिया जाता है उम्मीद है थोड़ा सा प्रियास किया है मैंने इसको समझाने का आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा इसको समझना थोड़ा कठिन हो जाता है याद रखो एक बार और बताऊंगा आठ अध्यायों तक साथ अध्यायों पूरे आठ अध्यायों का प्रथम पाद के यदि सूत्र लागू हो और आठ में अध्याय के जो तीन पाद बचे उनके भी सूत्र लागू हो एक जगह है तो आठ अध्याय के प्रथम पाद तक जो सूत्र है वो बलवान होते हैं शक्ति द्वारा वुकार किया जाता है ना कि आठ में अध्या की जो तीन पाद बचे उनके द्वारा ठीक है उन्हीं को असिद्ध भूल आ गया है आद चली आभ मैं इसको मिटांगा तो आब बात समझ मैं आ गहीं होंगी ना ह्यीं हो तो मुझे बताने प्रियास करना तो मैं जब Maragira का आप संपूर अध्यन कराऊंगा, इसके संधी के बाद में संगया प्रिकन लोगा, उसमें भी समझाऊंगा इसको, तो मैं और अच्छे से बताने का प्रयास करूँगा, तो अब यहाँ पर यह हशीचा प्रियोग किया जाएगा, ठीक है, बन जाएगा यह, क्योंकि हमें पता इसके साथ क्या होता है, उ का प्रियोग होता है, और यह रत, तो यह आद गुना से गुनसंदी हो जाती है, इसकी मनो धन रत बन जाता है, यह, मनो रत, इस तरह से आने वाले और भी जो शब्द हैं, वो हशीचा के अंतर गती ही प्रियोग किये जाएगा, मैंने यहाँ समझाने का प्रियास किया, और अपनी तरफ से पूरी कोशिस की है, यदि कोई कमी रह गई हो, तो उसको भी अवश्य बताएं, क्योंकि मैं और भी आगे जो वीडियो समझाने का प्रियास करूँगा, या सुत्रों को समझाने का प्रियास करूँगा, और और अच्छे से प कमेंट का आप कमेंट कर सकते हैं और हम उसका आंसर देने का प्रिशन का उत्तर देने का पूरा प्रयास करेंगे और यदि आपके कोई मित्र कि अध्यन कर रहे हैं तो उनको भी हमारी इन वीडियो को शेयर करें लाइक करें आज इतना ही जैहिंद